आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Okay students, तो इस क्वेश्चन पे हमको एक सॉलिड स्फीयर दे रखा है, ठीक है, जिसकी मास है m और जिसकी radius है r, ठीक है। और ये जो स्फीयर है वो एक थिन स्फेरिकल शेल के अंदर है, ठीक है, जिसकी मास भी m है, ठीक है। और हम इस सिस्टम को जो है एक, अ, इंक्लाइंड प्लेन से रिलीज कर दिए फ्रॉम रेस्ट, ठीक है। और ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन दे रखा है हमको थीटा, ठीक है। तो क्वेश्चन में बोला है कि if the ball rolls without slipping, ठीक है, तो हमें इसका जो है एक्सेलरेशन निकालना है, ठीक है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। ओके, तो अगर आप ये जो सिस्टम है, ठीक है, इस बॉल की, that is, uh, a solid sphere plus a thin spherical shell, ठीक है, इसका अगर हम एफ वी डी बनाएं, ओके, अब जो ये सिस्टम का मास है वो हो जाएगा m plus M two M, ठीक है। तो इस सिस्टम को लग रहा होगा नीचे की तरफ इसका weight that is two M G, ठीक है। तो इसको अगर हम कंपोनेंट्स में ब्रेक कर दें, ठीक है, तो अलोंग द प्लेन लग रहा होगा two M G sine theta, ठीक है, और परपेंडिकुलर टू द प्लेन लग रहा होगा two M G cos theta, ठीक है। और due to the surface of the incline इसको एक मिल रहा होगा नॉर्मल रिएक्शन एन ऊपर की तरफ, ठीक है, और ये जो ऊपर की तरफ लग रहा होगा फ्रिक्शन, ठीक है, to oppose the motion of the ball, ठीक है। तो लेट्स से ये जो बॉल है, ठीक है, इसका एक्सेलरेशन कुछ नीचे की तरफ ए है, ठीक है, और लेट्स से इसका कुछ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है, ठीक है, about its centre of mass, ठीक है। तो हमको पता है कि, अ, क्वेश्चन में दिया गया है कि ये जो बॉल है दैट रोल्स विदाउट स्लिपिंग, ठीक है। तो रोलिंग का कंडीशन क्या होता है पहला, यहाँ लिख सकते हैं हम कि v equals to omega r, ठीक है, and a equals to alpha r, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे अगर हम a की वैल्यू लिखें, ठीक है, तो यहाँ पे a इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे नेट फोर्स कितना लग रहा है, अ, अलोंग द प्लेन, ये लगेगा two M G sine theta नीचे की तरफ और फ्रिक्शन ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये आ जाएगा two M G sine theta, ठीक है, minus F divide by total mass that is two M, ठीक है। अगर हम अल्फा की वैल्यू लिखें, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, that is, uh, net torque about O, ठीक है, divide by moment of inertia about O, ठीक है। तो यहाँ पे टॉर्क कौन दे रहा है अबाउट ओ, यहाँ पे बस फ्रिक्शन देगा, ठीक है, और उसका टॉर्क कितना हो जाएगा, that is F into R, ठीक है, और डिवाइड बाय अगर हम यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें, ठीक है, तो आपको पता है कि हमको क्वेश्चन में दिया गया है कि जो सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, उसके वॉल और जो थिन स्फेरिकल शेल है उसके इनर वॉल के बीच कोई फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है। यानी कि हम बोल सकते हैं कि ये जो दो अलग-अलग बॉडीज हैं इनके बीच कोई रिजिड कनेक्शन नहीं है, ठीक है। और जो फ्रिक्शन फोर्स जो लग रहा है वो सिर्फ बाहर वाले स्फेरिकल शेल पर लग रहा है, ठीक है, वो तो अंदर वाले सॉलिड स्फीयर पर नहीं लग रहा है। तो यानी कि जो अल्फा होगी वो बस, आ, जो हमारा थिन स्फेरिकल शेल उसका होगा, ठीक है। यानी कि बोल सकते हैं कि जो फ्रिक्शन होगा वो बस थिन स्फेरिकल शेल को रोटेट करेगा, ठीक है। जो सॉलिड स्फीयर है उसका कोई ओरिएंटेशन चेंज नहीं होगा, ठीक है, अबाउट सेंटर ऑफ मास, ठीक है। तो यहाँ पे आई नॉट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, that is moment of inertia of a thin spherical shell of radius R, ठीक है, और वो कितना होता है two by three M R square, ठीक है। तो ये मेरा two divide by three M R square, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम इस इक्वेशन पे, ठीक है, a equal to alpha R में ए और अल्फा की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दें तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ से मैं लिखूंगा तो ये आ जाएगा मेरा जी sine theta, ठीक है, minus F divided by two M equals to यहाँ पे अल्फा आर की वैल्यू हो जाएगी मेरी three F divide by two M, ठीक है। और इसको यहाँ पे ले आओगे तो ये आ जाएगा टू एफ बाई एम, ठीक है। तो यहाँ से एफ की वैल्यू कितनी आ गई मेरी, F equals to M G sine theta divided by two, ठीक है। तो ये आ गई मेरी फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे बेसिकली हमको जो है ए निकालना है, ठीक है, that is acceleration of the ball, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे ए की वैल्यू जो निकाल रखी है two M G sine theta minus F by two M, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रिक्शन की जगह ये वैल्यू जो हमने निकाल रखी है M G sine theta by two डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ गई, दैट इज ये आ गया मेरा two M G sine theta, ठीक है, माइनस एफ की जगह हम डाल देते हैं M G sine theta divide by two, ठीक है, और यहाँ पे whole divide by two M, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, टू ऊपर चला जाएगा तो four M G sine theta minus M G sine theta that is three M G sine theta, ठीक है। तो ये आ गया मेरा थ्री एम जी, ठीक है, साइन थीटा और ये डिवाइड बाय मेरा टू एम, ठीक है, और ये टू, ठीक है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई मेरी थ्री जी साइन थीटा, ठीक है, डिवाइडेड बाय फोर, ठीक है। तो ये होगी मेरी आंसर, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।